Hello and welcome guys on my YouTube channel. तो गाइज क्या हालचाल, उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप माइनक्राफ्ट के अंदर एक फैंटम एक्सपी फार्म कैसे बना सकते हो, जिससे आपको अनलिमिटेड फैंटम मेम्ब्रेन मिलेंगे और साथ में एक्सपी भी मिलेगी। और गाइज आप फैंटम मेम्ब्रेन से अपने इलाइट्रा को रिपेयर कर सकते हो, साथ ही इससे गाइज आप पोशन वगैरह भी बना सकते हो। फार्म बनाने के लिए आपको बीस बिल्डिंग ब्लॉक, बारह गिलास ब्लॉक, बारह बॉल, बारह डिस्पेंसर, एक ऑब्जर्वर, सोलह रेड स्टोन डस्ट, एक स्टोन बटन, दो ट्रैप डोर, बीस लैडर्स, बारह स्टैक मैग्मा ब्लॉक, चार पाँच स्टैक टॉर्च चाहिए। साथ ही गाइज आपको बारह लावा बकेट और गाइज कुछ आपको फिश और एक लीड ले लेनी है, क्योंकि आपको फार्म के अंदर कैट भी लानी है। तो गाइज फार्म बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको इस तरीके से एक काफ़ी बड़ा एरिया फ्लैट कर लेना है और गाइज उस एरिया के नीचे कोई भी केव वगैरह ना हो। अभी गाइज इस तरीके से एक एरिया क्लियर करने के बाद आपको इसके मिडल में आ जाना है और गाइज अभी आपको अपना वाई लेवल चेक करना है। तो गाइज आपका वाई लेवल कुछ भी हो, आपको नीचे से ब्लॉक्स लगाते हुए वाई लेवल 75 या गाइज उससे ऊपर की तरफ जाना है। अगर गाइज आपका ऑलरेडी वाई लेवल 75 से ज़्यादा है तो गाइज आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप फिर भी दो तीन ब्लॉक ऊपर की तरफ लगा देना। अभी गाइज ब्लॉक्स लगाने के बाद आपको इस वाले पिलर पर नीचे से तो लैडर्स लगानी है और गाइज ऊपर वाले ब्लॉक पर एक ट्रैप डोर लगा देना है। अभी गाइज इस ट्रैप डोर के चारों तरफ आपको बिल्डिंग ब्लॉक्स लगा देने हैं। अभी गाइज आपको ऊपर की तरफ जाना है। तो गाइज ऊपर की तरफ आने के बाद आपको किधर भी एक टेम्परेरी ब्लॉक लगाना है। फिर गाइज साइड में एक बॉल लगाकर आपको टेम्परेरी ब्लॉक को तोड़ देना है। अभी गाइज इसके चारों तरफ आपको बॉल लगानी है। तो गाइज चारों तरफ दीवार लगाने के बाद आपको मिडल के ट्रैप डोर को बंद करना है और गाइज क्राउच होकर इस ट्रैप डोर के ऊपर पांच टेम्परेरी ब्लॉक लगाने हैं। अभी गाइज इसके ऊपर आपको एक गिलास ब्लॉक लगाना है और इस गिलास ब्लॉक के चारों तरफ आपको एक एक गिलास ब्लॉक और लगा देना है। इसके बाद गाइज आपको चारों कोनों में एक एक गिलास ब्लॉक और लगाकर इधर एक थ्री बाई थ्री का गिलास ब्लॉक का प्लेटफॉर्म बना लेना है। अभी गाइज आपको नीचे की तरफ आ जाना है और गाइज नीचे जो हमने पांच टेम्परेरी ब्लॉक लगाए थे इनको आपको तोड़ देना है। अभी गाइज हमको किसी भी साइड के मिडल वाले गिलास ब्लॉक के नीचे तीन टेम्परेरी ब्लॉक लगाने हैं। तो गाइज आपको इस तरीके से तीन टेम्परेरी ब्लॉक लगाने हैं। तो गाइज इस तरीके से तीन टेम्परेरी ब्लॉक्स लगाने के बाद आपको पीछे के दो टेम्परेरी ब्लॉक को तोड़ देना है। अभी गाइज इस वाले ब्लॉक के किसी एक साइड आपको तीन टेम्परेरी ब्लॉक और लगाने हैं। फिर गाइज आपको फार्म वाली साइड छः टेम्परेरी ब्लॉक और लगाने हैं। फिर गाइज आपको दूसरी वाली साइड फार्म की तरफ ही छः टेम्परेरी ब्लॉक और लगाने हैं। फिर गाइज आपको लास्ट वाली साइड भी छः टेम्परेरी ब्लॉक लगा देने हैं।
इसके बाद गाइज आप इन टेम्परेरी ब्लॉक्स को इधर से मिला देना। अभी गाइज आपको फार्म के अंदर की तरफ आ जाना है। अभी गाइज आपको गिलास ब्लॉक्स के नीचे इस तरीके से चारों तरफ तीन तीन डिस्पेंसर लगाने हैं। तो गाइज चारों तरफ डिस्पेंसर लगाने के बाद आपको इस वाले प्लेटफॉर्म के ऊपर आ जाना है। अभी गाइज आपको चार कोनों में से तीन कोनों में तो बिल्डिंग ब्लॉक लगाने हैं और गाइज चौथे किसी भी कोने में आपको नीचे की तरफ फेस करता हुआ एक ऑब्जर्वर लगा देना है। तो गाइज किसी भी कोने में नीचे की तरफ फेस करता हुआ ऑब्जर्वर लगाने के बाद आपको सबसे पहले तो नीचे की तरफ जाना है और गाइज इस ऑब्जर्वर के नीचे आपको एक स्टोन बटन लगाना है। और गाइज ध्यान रहे आपको ये बटन स्टोन का ही लगाना है, आप वुडन बटन मत लगा देना। अभी गाइज बटन लगाने के बाद आपको फिर से इस प्लेटफॉर्म के ऊपर की तरफ चले जाना है। इसके बाद गाइज आपको रेड स्टोन डस्ट से इन सभी डिस्पेंसर और इस ऑब्जर्वर को आपस में कनेक्ट कर देना है। आप क्राउच होकर सभी के ऊपर रेड स्टोन डस्ट की लेयर बिछा देना। इसके बाद गाइज हमने साइड में जो ये चारों तरफ टेम्परेरी ब्लॉक्स लगा रखे हैं, अभी इनकी कोई ज़रूरत नहीं है, आपको इनको इधर से तोड़ देना है। अभी गाइज आपको नीचे की तरफ आ जाना है और गाइज चारों तरफ इस मिडल वाले बिल्डिंग ब्लॉक पर एक एक टॉर्च प्लेस कर देनी है। आपको चारों तरफ एक एक टॉर्च इस तरीके से लगा देनी है। अभी गाइज आपको इस फार्म के आसपास थोड़ी टॉर्च वगैरह प्लेस कर देनी है, जिससे जब आप इस फार्म को बनाओ तो इधर कोई हॉस्टाइल मॉब स्पॉन होकर आपको परेशान ना करे। अभी गाइज हमने फार्म के चारों तरफ जो ये टॉर्च लगाई थी, इस टॉर्च के आगे आपको 21 टेम्परेरी ब्लॉक की एक लेयर लगानी है। तो गाइज 21 टेम्परेरी ब्लॉक की लेयर लगाने के बाद आपको इसके आगे 10 मैग्मा ब्लॉक की एक लेयर और बनानी है। अभी गाइज 10 मैग्मा ब्लॉक की लेयर बनाने के बाद आपको इस लेयर के दोनों साइड 9-9 मैग्मा ब्लॉक और लगा देने हैं। तो गाइज दोनों तरफ 9-9 मैग्मा ब्लॉक लगाने के बाद आपको इनको आपस में फिल कर देना है और इधर एक मैग्मा ब्लॉक का प्लेटफॉर्म बना लेना है। और गाइज ऐसे प्लेटफॉर्म आपको फार्म के चारों तरफ बनाने हैं।
गाइज आप इस वाले प्लेटफॉर्म के ऊपर आके भी मैग्मा ब्लॉक्स को प्लेस कर सकते हो, बस आपको इधर आकर क्राउच होना पड़ेगा वरना मैग्मा आपको डैमेज देगा। तो गाइज इस तरीके से मैग्मा ब्लॉक का प्लेटफॉर्म बनाने के बाद अभी आपको इस 21 ब्लॉक की टेम्परेरी ब्लॉक की लेयर को तोड़ देना है। अभी गाइज आपको इसी तरीके से फार्म के दूसरी साइड भी मैग्मा ब्लॉक का प्लेटफॉर्म बनाना है। तो गाइज उसके लिए सबसे पहले तो आपको टॉर्च के आगे 21 टेम्परेरी ब्लॉक की एक लेयर लगानी है। अभी गाइज इस लेयर के आगे आपको 10 मैग्मा ब्लॉक प्लेस करने हैं। अभी गाइज इस 10 मैग्मा ब्लॉक की लेयर के दोनों साइड आपको नौ नौ मैग्मा ब्लॉक और प्लेस करने हैं और गाइज इनको आपस में फिल कर कर इधर भी आपको एक मैग्मा ब्लॉक का प्लेटफॉर्म बना लेना है। तो गाइज आपको इस तरीके से इस फार्म के चारों तरफ मैग्मा ब्लॉक के प्लेटफॉर्म बना लेने हैं, क्योंकि गाइज इन्हीं प्लेटफॉर्म के ऊपर फैंटम स्पॉन होंगे, क्योंकि गाइज मैग्मा ब्लॉक के ऊपर कोई भी दूसरा हॉस्टाइल मॉब स्पॉन नहीं हो पाता और गाइज इनके ऊपर फैंटम स्पॉन हो सकते हैं। अभी गाइज हमने जो फार्म के अंदर डिस्पेंसर लगाए थे, आपको सभी डिस्पेंसर के अंदर एक एक लावा बकेट रख देनी है।
अभी गाइज हमारा जो ये ऊपर का 75 वाला ब्लॉक है, हमको इस 75 वाले ब्लॉक से नीचे 14 ब्लॉक तक जाना है। तो गाइज आपको ऊपर वाले ब्लॉक से ब्लॉक काउंट कर लेने हैं कितने हैं। उसके बाद गाइज इन ब्लॉक्स को मिलाकर आपको इसके साइड में नीचे 14 ब्लॉक्स तक डिग करना है। तो गाइज मेरे इधर 4 ब्लॉक बैठ रहे हैं, तो मतलब मुझे अभी 10 ब्लॉक नीचे और डिग करने हैं। तो गाइस 14 ब्लॉक तक डिग करने के बाद आपको नीचे एक टॉर्च प्लेस कर देनी है जिससे इधर उजाला हो जाए। अभी गाइस जिस वाली लेयर के ऊपर अपना फार्म आ रहा है आपको उस वाली लेयर के नीचे का एक ब्लॉक डिग कर देना है। इसके बाद गाइस आपको इधर लैडर्स प्लेस कर देनी है जिससे आप इधर से बाहर निकल सको। अभी गाइज हमको अपने इस फार्म के अंदर एक बिल्ली लानी होगी। तो गाइज बिल्ली लाने के लिए सबसे पहले तो हमको किसी एक विलेज में जाना होगा, क्योंकि गाइज विलेज के अंदर ही हमको बिल्ली मिल सकती है, क्योंकि बिल्ली बिल्ली हमेशा विलेजर्स के पास स्पॉन होती है। और गाइज बिल्ली को पकड़ने के लिए सबसे पहले आपको उसको टेम करना होगा। तो गाइज उसके लिए आपको फिश चाहिए और गाइज आप उसको बांध कर भी ला सकते हो, उसके लिए आप एक लीड भी ले सकते हो। बस गाइज बिल्ली को पकड़ने के लिए आपके पास फिश होनी ज़रूरी है, क्योंकि गाइज फिश को देखकर बिल्ली खुद ब खुद आपके पास आती है। उसके बाद गाइज आप उसको टेम कर सकते हो। टेम होने के बाद वो बिल्ली खुद ब खुद आपके पीछे चलकर आएगी। तो गाइज बिल्ली को फार्म के पास लाने के बाद अभी आपको इस बिल्ली को सिट कर देना है, मतलब बैठा देना है। इसके बाद गाइज आपको इस बिल्ली को पुश करना है और गाइज इस वाले फार्म के नीचे की तरफ ढकेलना है, जिससे गाइज ये बिल्ली इस फार्म के नीचे की तरफ गिर जाए। अभी गाइज बिल्ली अपनी नीचे की तरफ आ चुकी है। नीचे की तरफ आने के बाद आपको इस बिल्ली को इस वाले ब्लॉक के नीचे लाना है। और इसके बाद गाइज अपना ये कैट वाला काम हो गया। अभी आपको फार्म के बाहर की तरफ चले आना है। इसके बाद गाइज हमारा जो ये फार्म है, इस फार्म के चारों तरफ आपको 50-50 ब्लॉक की दूरी तक इतनी सारी टॉर्च प्लेस करनी है कि इधर कोई दूसरा हॉस्टाइल मॉब स्पॉन ही ना हो सके। और गाइज इस फार्म की रेंज में फार्म के नीचे अगर कोई केव वगैरह आती है तो गाइज आपको उस केव में जाकर इतनी सारी टॉर्च प्लेस करनी होंगी कि उस केव के अंदर भी कोई दूसरा मॉब स्पॉन ना हो सके। क्योंकि गाइज फैंटम को स्पॉन कराने के लिए कुछ रूल होते हैं, तभी फैंटम स्पॉन हो पाती है। मैं आपको उनमें से 2-3 रूल बताता हूँ। एक तो गाइज फैंटम हमेशा वाई लेवल 75 से ऊपर स्पॉन होती हैं। वैसे ये वाई लेवल 68 से भी ऊपर स्पॉन हो सकती हैं, लेकिन वाई लेवल 75 के ऊपर ये ज़्यादा स्पॉन होती हैं। दूसरा गाइज फैंटम स्पॉन कराने के लिए आपके वर्ल्ड की डिफिकल्टी हमेशा हार्ड मोड पर होनी चाहिए। और गाइज फैंटम तब ज़्यादा स्पॉन होती हैं जब उसके आसपास कोई भी दूसरा अदर हॉस्टाइल मॉब स्पॉन नहीं हो रहा।
और गाइज फैंटम स्पॉन कराने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आपको अपने वर्ल्ड के अंदर तीन चार दिनों तक सोना नहीं है, तभी आपके वर्ल्ड के अंदर फैंटम स्पॉन हो सकेंगी। तो गाइज अभी अपना फैंटम फार्म बनकर बिल्कुल ही रेडी है। बस गाइज इस फार्म को यूज करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने वर्ल्ड में तीन चार दिनों तक सोना नहीं है। तो गाइज मैं अपने इस वाले वर्ल्ड में चार दिनों से नहीं सोया हूँ। उसके बाद गाइज मैं इस फार्म को यूज करने के लिए आया हूँ, क्योंकि गाइज हम अपने वर्ल्ड में जितने दिनों तक नहीं सोते उतने दिनों तक हर रात हमारे वर्ल्ड में फैंटम स्पॉन होने के चांस बढ़ते जाते हैं, क्योंकि गाइज फैंटम हमेशा रात में स्पॉन होती हैं। और गाइज वो रात में इसलिए स्पॉन होती हैं ताकि रात में हम पर अटैक कर कर हमको सोने के लिए मजबूर कर सकें। अभी गाइज इस फार्म को यूज़ करने के लिए आपको इस फार्म के ऊपर की तरफ चले आना है और गाइज एग्जैक्ट इस ट्रैप डोर के ऊपर खड़े हो जाना है। और गाइज अपने हाथ में एक लूटिंग थ्री की स्वॉर्ड भी होल्ड करनी है जिससे आपको ज़्यादा लूट मिल सके। तो गाइज आप देख सकते हो फैंटम इधर स्पॉन होना स्टार्ट हो गई है। अभी गाइज ये मुझको मारने के लिए, मतलब मुझ पर अटैक करने के लिए फार्म के पास आएंगी और गाइज अपने ट्रैप में फंस जाएंगी। इसके बाद गाइज हम इन फैंटम्स को मार सकते हैं और गाइज इनको मारने के बाद हमको फैंटम मेम्ब्रेन और एक्सपी मिलेगी। तो गाइज आप देख सकते हो इधर एक फैंटम को मारने से हमको तीन फैंटम के मेम्ब्रेन मिल गए। इसलिए गाइज लूटिंग थ्री की स्वॉर्ड काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इससे हमको काफ़ी ज़्यादा लूट मिल जाती है। तो गाइज इस फार्म को यूज करने के लिए बस आपको इस ट्रैप डोर के ऊपर खड़े रहना है। इसके बाद गाइज इधर जो भी फैंटम स्पॉन होगी वो आप पर अटैक करने के लिए फार्म के अंदर आएगी। और गाइज हमने इस फार्म के नीचे बिल्ली को बैठा रखा है जिससे जब भी ये फैंटम हमारे पास हमारे ऊपर अटैक करने के लिए आएंगी तो गाइज ये बिल्ली के डर से ऊपर की तरफ उड़ेंगी। और गाइज इन फैंटम को ऊपर लगे ये गिलास ब्लॉक दिखते नहीं है जिससे ये अपने ट्रैप में फंस जाती हैं। तो गाइज जब ये फैंटम अपने ट्रैप के अंदर फंस जाएं तो आप ऑब्जर्वर के नीचे लगे बटन को एक बार दबा देना, जिससे गाइज इन डिस्पेंसर के अंदर से लावा निकलेगा और थोड़ी देर के लिए इन फैंटम को जला देगा, जिससे इन फैंटम की हेल्थ कम हो जाएगी। अभी गाइज आप अपनी लूटिंग थ्री की स्वॉर्ड से इन फैंटम को मार सकते हो जिससे आपको ज़्यादा लूट मिलेगी। तो गाइज इसी तरीके से अपना ये फैंटम फार्म वर्क करता है और इसी तरीके से आप इस फैंटम फार्म को बना सकते हो। बस गाइज इस फैंटम फार्म को यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले तो अपने वर्ल्ड में तीन या चार दिनों तक सोना नहीं है, क्योंकि गाइज आप जितने दिनों तक अपने वर्ल्ड में नहीं सोओगे उतने दिनों तक हर रात आपके वर्ल्ड में फैंटम ज़्यादा स्पॉन होंगी। और गाइज फार्म को काफ़ी दिनों तक यूज करने के बाद अगर आप अपने वर्ल्ड में सो गए तो गाइज इस फार्म को दोबारा यूज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने वर्ल्ड में फिर से तीन चार दिन जागना होगा, तभी आपके फार्म के अंदर फैंटम स्पॉन हो पाएंगी। तो गाइज आप भी इसी तरीके से इस फैंटम फार्म को बना सकते हो। अभी गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ से लाइक करना, चैनल पर नए हो तो रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.